नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में। मैं अभिषेक मिश्रा आज से आप सभी लोगों के लिए Class 7 की एनसीईआरटी के क्वेश्चंस लाऊंगा, जिसमें आज हम आप सभी लोगों के लिए Class 7 की NCERT History के क्वेश्चंस को लेकर के आया हूं। और आज हम Chapter 1 के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और इस चैप्टर में हमको मिलता है madhyakalin bharat ka itihas। इससे पहले हमने अभी तक Class 6 की NCERT History को कंप्लीट किया है, ज्योग्राफी को कंप्लीट किया है और साइंस को कंप्लीट किया है। अगर आप लोगों ने इनके Videos को नहीं देखा है तो चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है सभी की अलग-अलग, आप प्लेलिस्ट में जाकर के सभी के Videos देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए वीडियो को। इससे पहले अगर आप लोगों ने पीछे के Videos को नहीं देखा है तो अवश्य देखिएगा। Class 6 की NCERT History में हमने प्राचीन भारत का इतिहास देखा था और इसमें हमने 200 से 250 प्रश्न सभी चैप्टर्स के निकाले थे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं हमारी UPSC की प्रीलिम परीक्षा के लिए और अन्य किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए। इसके बाद में ज्योग्राफी में भी हमने बहुत सारे प्रश्न निकाले थे जो कि Class 6 की NCERT Geography से थे। इसमें कुछ यही 120 से 30 प्रश्न थे और ये सारे के सारे प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। इसके बाद में हमने Class 6 की NCERT Science में भी काफ़ी सारे प्रश्न निकाले थे और जो Class 6 की NCERT Science है इसमें पूरे 16 चैप्टर थे और कुछ चैप्टर ऐसे भी थे जिनको हमने दो दो तीन तीन चैप्टर एक ही में मिला लिए थे। क्या है कि Class 6 के जो NCERT Science है इसमें हमको बहुत ही कम जो तो इंपॉर्टेंट पॉइंट मिलते हैं और वो ऐसा इसलिए है क्योंकि ये जो बच्चों के लिए बनाई गई है। ओके, Class 6 की NCERT Science बच्चों के लिए है और इसमें हमको ज़्यादा नहीं मिलता था लेकिन काफ़ी सारा मिला है और इन क्वेश्चंस को हम लेकर के आए हैं। प्रत्येक चैप्टर को दस-दस मिनट में कंप्लीट किया गया है। ठीक है, तो आज से हम शुरू करते हैं Class 7 की NCERT History को। तो आप लोग, आप लोगों से एक निवेदन है कि जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं उन तक हमारे Videos को पहुंचाएगा। आप लोगों के सपोर्ट के बिना ये चैनल चल नहीं पाएगा, यहीं पर रुक जाएगा। और काफी दिनों से देखा जा रहा है कि आप लोग वीडियो को टाइम पर नहीं देख रहे हैं, सो प्लीज आप लोग Videos को टाइम पर देखा करें, पूरा देखा करें और शेयर अवश्य कर दिया करें, जिससे कि जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं उन तक हमारे Videos पहुंच सकें और वो लोग अपनी तैयारी को कर सकें। और जिन लोगों को एनसीईआरटी के नोट्स लेने हैं वो लोग हमको व्हाट्सएप पर मैसेज करके एनसीईआरटी के नोट्स ले सकते हैं। WhatsApp number description box में दिया गया है या फिर आपको वीडियो के एंड में बताया भी जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस चैप्टर को। इस चैप्टर का नाम है हजारों वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल। इसमें सबसे पहला प्रश्न दिया जा रहा है कि दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर कौन से कथन सत्य हैं। ऑप्शन ए, मिन्हाज सिराज ने जब पहली बार हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया तो उसका आशय पंजाब, हरियाणा और गंगा यमुना के बीच स्थित इलाकों से था। इसके बाद में ऑप्शन बी दिया जा रहा है कि बाबर ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग इस उपमहाद्वीप के भूगोल, पशु पक्षियों और यहाँ के निवासियों की संस्कृति का वर्णन करने के लिए किया। अब इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सत्य है अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। जब आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देते हैं या कुछ कि, किसी प्रश्न पर टिप्पणी करते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा हाई होता है और आपको जब ये क्वेश्चन समझ में आने लगता है, ठीक है। और जब आप किसी क्वेश्चन पर कोई टिप्पणी करते हैं तो आपको ये याद रहता है कि मैंने इस क्वेश्चन पर ये लिखा था, और इससे क्या होता है कि आपको ये क्वेश्चन हमेशा के लिए याद हो जाएगा, ठीक है। आप कोई चीज़ हमेशा के लिए तो याद हो नहीं सकती है, लेकिन कुछ समय के लिए आपके माइंड में ये बैठ जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका आंसर हम आपको बताते हैं। आप लोग आंसर देने के लिए वीडियो को रोक लिया करें। इसका आंसर होगा उपरोक्त तो दोनों कथन सत्य हैं, ठीक है। जो दो कथन दिए जाने ये दोनों कथन सत्य हैं। अब इसको आप लोग डिटेल में जान भी लीजिए कि ये क्या हुआ था आखिरकार, इसमें क्या है, ठीक है। तो तेरहवीं सदी की में जब फारसी इतिहासकार जिनका नाम है मिनाज ए सिराज, इन्होंने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया था, तो इनका आशय था जो पंजाब, हरियाणा और गंगा यमुना के बीच के स्थित इलाके हैं, वहां पर जो रहने वाले लोग हैं, कहाँ के, पंजाब, हरियाणा और गंगा यमुना के बीच में स्थित इलाकों, ठीक है, इसके लिए किया था। और उन्होंने इस शब्द का राजनीतिक अर्थ जो निकाला था वो उन इलाकों के लिए निकाला था जो दिल्ली सल्तनत के अधिकार क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। और जो दूसरा कथन दिया गया ये बिल्कुल सत्य कथन दिया गया है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो को। क्वेश्चन नंबर दो दिया जा रहा है कि मध्यकाल में विदेशी शब्द निम्नलिखित में से किसके लिए प्रयुक्त होता था। ऑप्शन ए, गांव में आने वाला कोई भी व्यक्ति जो अनजान हो। ऑप्शन बी, एक ही गांव में अलग-अलग धर्म के लोग एक दूसरे के लिए यह शब्द प्रयुक्त करते थे। ऑप्शन सी, ए व बी दोनों। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपको इसका आंसर पता है कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा तो आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आप लोग आंसर देने के लिए वीडियो को रोक लिया करें, क्योंकि अगर हम प्रत्येक वीडियो में प्रत्येक क्वेश्चन में ऐसे ही रुकेंगे तो वीडियो काफी लॉन्ग हो जाएगी, इसलिए हम आगे बढ़ते हैं और इसका आंसर आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है। मध्यकाल में क्या था, जब कोई भी व्यक्ति किसी गांव में जाता था और उस गांव से वो अनजान होता था, अर्थात उस गांव का व्यक्ति उस कोई भी व्यक्ति उस व्यक्ति को नहीं जानता है। जैसे कि मध्यकाल में किसी गांव में आने वाला कोई भी अनजान व्यक्ति जो उस गांव या फिर समाज या फिर संस्कृति का अंग ना हो, उसे विदेशी कहा जाता था। जैसे कि आजकल हम लोग क्या करते हैं कि किसी गांव से दूसरे गांव में जाते हैं तो वहां के लोग हमको जानते हैं, ठीक है, और वहां की समाज हमको जानती है, भले ही हम उस संस्कृत के ना हो, उस धर्म के ना हो, उस जाति के ना हो, लेकिन विदेशी नहीं कहे जाते हैं। लेकिन पहले क्या होता था, अगर एक गांव ये है और एक गांव ये है, अब यहाँ से कोई व्यक्ति यहाँ जाता है तो उसे विदेशी कहा जाता था, क्योंकि ये जो व्यक्ति है ये अलग समाज का होता था और अलग संस्कृति का होता था। जबकि आज अगर देखी जाए तो आज पूरे भारत देश में अलग-अलग जो तो धर्म पाए जाते हैं, धर्मों में काफी विविधता है, पहनावे में भी विविधता है और काफी सारी चीजों में विविधता है, लेकिन फिर भी हम लोग अनजान एक दूसरे से नहीं हैं और विदेशी नहीं कहा जाता है। अब तो उसे विदेशी कहा जाता है, जैसे कि एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में जाओ तो कुछ लोग विदेशी कह देते हैं, लेकिन आजकल एक देश से दूसरे देश में जाने वाले लोगों को विदेशी कहा जाता है, ठीक है। अब इसके बारे में आगे और दिया जा रहा है कि ऐसे व्यक्ति को हिंदी में परदेशी कहा जाता है और फारसी में अजनबी कहा जा सकता है। किंतु एक ही गांव में रहने वाले दो किसान अलग जाति धर्म के हों या फिर अलग-अलग समाज से हों, ठीक है, अगर एक ही गांव में दो किसान रहते हैं और ये अलग अलग जाति धर्म के हैं, ठीक है, इनका अलग अलग काम है, तो ये एक दूसरे के लिए विदेशी नहीं होते थे, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे के लिए जान पहचान वाले व्यक्ति होते थे, विदेशी नहीं होते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। तीसरा प्रश्न पूछा जा रहा है कि मध्यकाल में समाज के अंदर एक नए वर्ण का विकास हुआ जिसका नाम है राजपूत, और निम्नलिखित में से कौन से समूह अर्थात वर्ग इसमें शामिल थे? ऑप्शन ए सामंत, ऑप्शन बी सेनापति, ऑप्शन सी सैनिक, ऑप्शन डी उपरोक्त तो सभी। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिएगा। चलिए इसका आंसर अब हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी अर्थात उपरोक्त तो सभी। अब इसको आप लोग डिटेल में भी जान लीजिएगा। देखिएगा, मध्यकाल में जिन समूहों का महत्व बड़ा था उनका नाम था राजपूत, ठीक है, उनमें से कुछ रा, उनमें राजपूत प्रमुख थे, जो कि राजपूत का अर्थ होता था राजा का पुत्र, ठीक है, राजा के पुत्र से राजपूत का अर्थ निकलता है। और आठवीं से चौदहवीं सदी के बीच में यह नाम आमतौर पर योद्धाओं के उस समूह के लिए प्रयुक्त होता था जो कि क्षत्रिय वर्ग के होने का दावा करते थे। और राजपूत का, राजपूत शब्द के अंतर्गत केवल राजा और सामंत वर्ग ही नहीं बल्कि सेनापति और जो सैनिक थे ये भी आते थे, जो कि पूरे उपमहाद्वीप में अलग-अलग शासकों की सेनाओं में सेवारत थे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। चौथा प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छा भी है। पूछा जा रहा है कि मध्य काल में रहट का प्रयोग किस कार्य के लिए किया जाता था? ऑप्शन ए सिंचाई के लिए, ऑप्शन बी सूत की कताई के लिए, ऑप्शन सी बारूद वाले हथियार बनाने के लिए, ऑप्शन डी मिट्टी का सामान बनाने के लिए। तो इन चारों में से कौन सा कथन सत्य है अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से दीजिएगा। चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, मध्यकाल में रहट का प्रयोग किया जाता था सिंचाई के लिए। रहट कुछ ऐसी गोल गोल होती थी और इससे सिंचाई के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। जब मैंने इसकी इस चैप्टर की समरी को पढ़ाया था, ठीक है, समरी का अलग वीडियो बना हुआ, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो अवश्य देखिएगा। समरी में मैंने बुक के माध्यम से पढ़ाया था, बुक का पीडीएफ था उसमें और उसके माध्यम से पढ़ाया था, तो अगर आप लोगों ने उसको नहीं देखा है तो अवश्य देखिएगा। उसकी भी अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी गई है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच को। पांचवा प्रश्न पूछा जा रहा है कि दिए गए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए, नस्तलिक लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी जबकि सिकस्त लिपि बाईं से दाईं ओर। ये लिपि हैं दो, एक है नस्तलिक लिपि, दूसरी है सिक्स्थ लिपि, ठीक है, सिक्स्थ है। तो ये दो लिपि दी गई हैं और इसमें पूछा जा रहा है कि जो नस्तलिक लिपि है ये बाईं से दाईं ओर लिखी जाती थी और जो सिक्स्थ लिपि है ये दाईं से बाईं ओर, ठीक है, नहीं बाईं से दाईं ओर। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है अगर आपको ये बताना है, ठीक है। इसमें ऑप्शन बी में दिया जा रहा है कि फारसी अरबी, फारसी अरबी के जानकारों के लिए नस्तलिक लिपि पढ़ना को पढ़ना आसान होता था। इसके बाद में ऑप्शन सी में दिया जा रहा है कि ए व बी दोनों कथन सत्य हैं और इसके बाद में ऑप्शन सी डी में दिया जा रहा है कि इनमें से कोई नहीं सत्य है। तो इन चारों में से कौन सा कथन सत्य है, अगर आपको पता है तो आंसर कमेंट बॉक्स में अवश्य दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, एक मिनट, हाँ इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। तो इसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा। नस्तलिक लिपि जो है ये बाईं ओर से लिखी जाती थी, ठीक है, और ये बाईं ओर से वर्ण जोड़ करके धारा प्रवाह रूप में लिखी जाती थी। अब बाईं ओर से का क्या मतलब है, तो इसको समझ लीजिएगा। जब आप लोग हिंदी लिखते हैं या फिर इंग्लिश लिखते हैं तो ऐसे लिखते हैं, ठीक है, इधर से लिखते हुए चले जाते हैं ऐसे ऐसे। अब क्या हुआ, आप लिख इधर रहे हैं और लिख लिखा किधर से जा रहा है, ऐसे लिखते चले जा रहे हैं, ठीक है, और लिख इधर रहे हैं, अर्थात अक्षर इधर जोड़ रहे हैं। इधर कौन सा हो गया, ये ये हो गया बाईं ओर, ठीक है, और ये हो गया दाईं ओर। अब आप इसमें बाईं ओर लिखते हैं और बोला ही जाएगा कि दाईं से बाईं ओर लिखा जा रहा है, ठीक है। तो यही है नस्त नस्तलिक लिपि, ठीक है। नस्तलिक लिपि में बाईं ओर से वर्ण जोड़ करके धारा प्रवाह रूप में लिखा जाता था और फारसी अरबी के जो जानकार थे उनके लिए इस लिपि को पढ़ना आसान होता है। और शिकस्त लिपि जो है ये दाईं ओर से लिखी जाती थी और अधिक संक्षिप्त, सघन और कठिन होती थी ये। अभी दाईं ओर से कैसे लिखी जाती थी इसको भी समझिएगा। जैसे कि हम लोग जो आजकल लिखते हैं वो ऐसे लिखते हैं, ठीक है, इधर से लिखते चले जाते हैं। पहले क्या होता था, जो ये शिकस्त लिपि है इसमें ये ऐसे लिख करके ऐसे लिखा जाता था, इधर से इधर को, इधर अक्षर जोड़ के लिखा जाता था, ये होता था दाईं ओर, ठीक है, दाईं ओर अक्षर जोड़ के लिखा जाता था और इधर से लिखा जाता था, इसीलिए कहा जाता है कि बाईं से दाईं ओर लिखा जा रहा है ये, ठीक है। तो हमारे आज के इस चैप्टर में, पूरे चैप्टर में काफी बड़ा सा चैप्टर और इतने ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिले हैं। अब जिन लोगों को एनसीईआरटी के नोट्स लेने हैं वो लोग हमको इस नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज करके एनसीईआरटी के नोट्स ले सकते हैं। Whatsapp number है 8577885934, ठीक है। और आप लोग इस वीडियो को शेयर बस कीजिएगा, क्यों? क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। और हमारे इस दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर UPSC civil service exam IAS की तैयारी स्टार्टिंग से कराई जा रही है और नोट्स भी दिए जा रहे हैं। अगर आप लोगों को एनसीईआरटी के नोट्स लेने हैं तो आप लोग हमको व्हाट्सएप पर मैसेज अवश्य कीजिएगा, ओके। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।